हेलो गाइस, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर मैप के बारे में। मैप क्या होता है, Maps के टाइप क्या है, Maps का इंपॉर्टेंस क्या है और मैप को हम किस तरह से यूज़ करते हैं और Maps के क्या-क्या इंपॉर्टेंस है हमारी लाइफ में। तो हम लोग देखते हैं। We have learn in the previous chapter about the advantages of globe. हमने uh, पिछले ही लेक्चर में देखा था कि ग्लोब क्या होता है और ग्लोब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। बट ग्लोब क्या है, एक सर्कल की तरह है जो अर्थ का एक मॉडल है जो अपनी एक्सिस पे, एक्सिस पे पूरा बाइंडेड है और जो, जो रोटेट करता रहता है। बट अल्टीमेटली हम जो अर्थ का जिस तरह का शेप है उसको हम Maps पे प्रैक्टिकली नहीं बना सकते। तो अल्टीमेटली हम Maps पे हम एग्जैक्ट लोकेशंस के बारे में स्टडी करते हैं। Globe has has limitation as well. Globe की कुछ लिमिटेशंस भी हैं। Globe can be useful when we want to study the earth as whole. Earth को अगर हम पूरा स्टडी करना चाहते हैं तो मैं उसके लिए ग्लोब बहुत अच्छा है, ग्लोब बहुत अच्छा है। बट अब मैप की बात करेंगे तो but when we want to study only the part of earth, अगर हम अर्थ की किसी पार्ट की स्टडी करना चाहते हैं तो उसके लिए जो मैप है, जैसे अगर हम किसी स्टेट की, किसी डिस्ट्रिक्ट की, अगर किसी टाउन की या किसी विलेज की या छोटे से एरिया की, किसी स्पेसिफिक एरिया के एरिया के बारे में डिस्कस करना चाहते हैं तो उसके लिए मैप बहुत इंपॉर्टेंट है। Map is a representation on और a drawing of earth surface according to the scale. Scale के हिसाब से हम लोग मैप को क्या करते हैं, बनाते हैं। अर्थ के सरफेस, अर्थ के सरफेस को एक कागज़ पे बनाते हैं जिससे हमें अप्रॉक्सीमेटली उसके बारे में एग्जैक्ट पता चल जाता है। But it's impossible to flatten a round shape completely. But जो जिस तरह का शेप है उसको एकदम से फ्लैटन कर पाना पॉसिबल नहीं है। We find find that maps are useful to us for various purposes. Map हमारे लिए बहुत सारे कामों में बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। One map shows a small area and few facts. एक छोटा मैप होता है वो छोटा एरिया दिखाता है और कुछ फैक्ट्स के बारे में भी बताता है। Another map may contain as many fact fact as a big book. और जो uh, अलग जो बुक्स हैं उसके हिसाब से जो Maps है वो भी अलग अलग फैक्ट्स बताते हैं। When many maps are put together we get an atlas book. जब बहुत सारे मैप एक साथ में किसी एक जगह पर रखे जाएं, एक बुक में रखे जाएं, तो उस, उस बुक को कहा जाता है atlas. Atlases are the different sizes, measurements drawing on different scales. Atlas वो बुक्स होती हैं जिनके डिफरेंट डिफरेंट साइज होते हैं और जिनको हम ड्रॉ करते हैं एक स्केल पे। Maps provide more information than the globe. Maps जो होते हैं वो ग्लोब से, ग्लोब से ज़्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। They are of different types, अलग अलग टाइप के होते हैं। Some of them are describe below. Map ultimately ये थ्री इंपॉर्टेंट टाइप के होते हैं। पहला होता है physical map, map showing natural features of the earth जैसे कि mountain, plateaus, plains, oceans, rivers. अगर ये सारी चीज़ों के बारे में अगर कोई मैप बता रहा है तो फिजिकल मैप है।
अगर हम पॉलिटिकल मैप की बात करें, map which are showing cities, towns, villages, different countries, state, world या विद their boundaries, वो उनकी बाउंड्रीज के साथ अगर इन जगहों को बता रहा है तो उसको पॉलिटिकल मैप कहा जाता है। एक आता है thematic map. Some maps focuses on specific area. अगर हम किसी स्पेसिफिक एरिया पे फोकस कर रहे हैं और उसके बारे में जान रहे हैं, उसका रोड मैप बना रहे हैं, जैसे कि हम रेनफॉल की बात करें, रेनफॉल की मैप की बात करें, या map showing distribution of forest की बात करें, या इंडस्ट्रीज़ की बात करें, तो इन मैप्स को जिसमें हम स्पेसिफिक चीज़ के बारे में बात कर रहे होते हैं, जिसमें रेनफॉल हो गया, इंडस्ट्रीज़ हो गई, उसको थीमेटिक मैप कहा जाता है। उसके बाद हम स्केच की बात करते हैं। स्केच का मतलब क्या होता है? अल्टीमेटली हम मेमोरी के बेस पे किसी, uh, किसी भी चीज़ का एक ऑब्जर्वेशन बना लेते हैं, उसको स्केच कहा जाता है। Sketch is a drawing mainly based on memory, ये मेमोरी के ऊपर बेस्ड होती है। And spot observation and not to scales. Spot observation की बेसिस पे ये बेस्ड होती है। And sometimes a rough drawing is required of an area to tell where a particular place is located with respect to the other places. हम कभी-कभी रफली किसी चीज़ का ब-, uh, एक स्केच बना लेते हैं कि अल्टीमेटली ये, ये कॉलोनी यहाँ यहाँ, ये, ये प्लेस यहाँ यहाँ पड़ती है, uh, उसका स्केच बना लेते हैं। Suppose you want to go to your friend, आप अपने एक फ्रेंड के घर जाना चाहते हैं, but you don't know the way, आप वो रास्ता नहीं पता, you don't know the way, your friend will make a rough drawing to show the way, way to his or her house. Uh, her house. Such a rough drawing is, uh, is a drawing is draw, drawn without the scale and it is called sketch map. Sketch map का मतलब क्या होता है, आप उसके घर ज-, आप अपने एक दोस्त के घर जाना चाहते हैं और वो आपको र-, रफली एक कागज़ पे ही हल्का सा स्केच बना के दे दे जिससे आप उसके घर तक पहुंच सकें, उसको कहा जाता है स्केचेस। स्केचेस के बाद होता है planes. A plane is a drawing of a small area. एक स्मॉल एरिया की ड्राइंग होती है on a large scale, large scale पर। A large scale maps gives lot of information, और वो बहुत सारी इंफॉर्मेशन देते हैं। But they are certain things, वो जबकि, अ, कुछ थिंग होती हैं which me, which we may, uh, we, uh, may sometimes want to know, जो कि हम कभी-कभी जानना चाहते हैं। Uh, uh, for example the length and breadth of a room which can't be shown in the map. Uh, एक रूम की लेंथ और ब्रेड्थ जो कि, uh, शो नहीं की गई है। At that, at that time we can refer drawing draw to scale is known as a plane, pla-, uh, plane. और, uh, हम क्या करें अल्टीमेटली उस समय, uh, उसकी एक, uh, ड्राइंग ड्रॉ कर लें जिससे हमें उसके, uh, पूरे, uh, pla-, प्लेन के बारे में, उसके, uh, प्लान के बारे में पता चल जाएगा अल्टीमेटली, ठीक है। Uh, उसके बाद हम, हम लोग आगे देखते हैं मैप्स के कंपोनेंट्स क्या-क्या होते हैं। अल्टीमेटली हमने देखा मैप क्या है। मैप एक, एक ऐसी ड्राइंग बना लेते हैं हम जिससे हम किसी स्पेसिफिक एरिया के बारे में प-, अ, बता सकते हैं, समझ सकते हैं। उसके बाद अल्टीमेटली हमने थ्री टाइप्स के मैप देखे जिसमें फि-, फिजिकल मैप, पॉलिटिकल मैप और थीमेटिक मैप होते हैं। उसके बाद हम मैप्स के कंपोनेंट देखते हैं। मैप के कंपोनेंट में हमें तीन, अ, इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स आते हैं, पहला डिस्टेंस, दूसरा डायरेक्शन और तीसरा सिम्बॉल्स। अब हम वन बाय वन इनको डिस्कस करते हैं।
सबसे पहले हम डिस्टेंस को करते हैं। Maps are drawing which reduces the entire world और a part of it to fit on sheet of a paper. Map क्या करता है, एक ड्राइंग बनाता है, ड्राइंग करके जो वर्ल्ड का जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट है हम लोग उसको फिट कर पाते हैं एक पेपर पे। और we can say map are drawing to reduce the scale. और हम ये भी कह सकते हैं कि मैप जो होते हैं वो स्केल को रिड्यूस करने के लिए, जो, जिस तरह से हम वर्ल्ड के डिफरेंट पार्ट को समझना चाहते हैं वो उसको रिड्यूस करके पेपर पर शो कर, शो कर सकते हैं। But this reduction is done very carefully so that the distance between the places is real. और ये जो रिडक्शन हम लोग करते हैं उसको हम बहुत ही केयरफुली तरीके से करें, ऐसा ना हो कि हमने कहीं का डिस्टेंस कहीं कर दिया। It can only be possible when a small distance on paper represent a large distance of on ground. Ultimately ये तभी पॉसिबल है जब पेपर पे हम अच्छे से एक लार्ज तरीके से डिस्टेंस को, लार्ज, पेपर को, पेपर का डिस्टेंस हम लोग ग्राउंड पे लार्ज तरीके से शो करें, शो करते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि एक अच्छे से एक पूरा डिज़ाइन हुआ है। Therefore a scale is chosen for this purpose. और इसके लिए स्केल का चूज, चूज करते हैं हम लोग। Scale is the ratio between the actual distance on the ground and the distance shown on map. ये क्या होता है, ये जो स्केल होती है ये रेशियो रहता है एक्चुअल डिस्टेंस और ग्राउंड पे जो डिस्टेंस होता है उसके बीच का। जैसे कि the distance between your school and your home is ten kilometre. आपका और आपके घर, आपके स्कूल का जो डिस्टेंस है वो टेन किलोमीटर्स है। The scale you draw will be one centimetre is equals to five kilometre. अब आप क्या करोगे, जो आप स्केल बना रहे हो उसमें आप क्या करोगे, वन सेंटीमीटर को आप दस किलो, पाँच किलोमीटर के हिसाब से ड्रॉ करोगे। The scale is very important in map, any map. और इसका मतलब जो स्केल है वो किसी भी मैप में बहुत इंपॉर्टेंट है। If you know the scale you will be able to calculate the distance between any two places. अगर आप उस, दो प्लेसेस के बारे में जानते हैं तो आप स्केल की मदद से उन्हें ईजिली ड्रॉ कर सकते हैं। When large area, continent और countries are to be shown on paper then we use small scale. जब हम बड़े बड़े लार्ज एरियाज जैसे कॉन्टिनेंट और कंट्रीज़ को बनाते हैं, जब हम उन छोटी छोटी स्मॉल स्केल्स का यूज़ करते हैं। Five centimetre on the map shows five hundred kilometre, और मैप में जो फाइव सेंटीमीटर होता है वो फाइव हंड्रेड किलोमीटर शो करता है। It is called small scale map, और वो स्मॉल स्केल मैप कहा जाता है। अल्टीमेटली हम लोग एक बात बहुत ही समझने लायक यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि जब भी हम मैप्स की स्टडी कर रहे हों तो डिस्टेंसेस जो है वो अलग-अलग तरीके से स्केल को हमें, स्केल का मेज़रमेंट हमें बहुत ही अच्छे तरह, अच्छे तरह से करना होता है, क्योंकि हम लोग अलग-अलग तरीके से स्केल को मेज़र करते हैं। When a small area like villages और टाउन, विलेजेस और town is to be shown on paper then I use a large scale. जब हम छोटा किसी विलेज या टाउन को दिखा रहे हैं तो हम लार्ज स्केल का यूज़ कर सकते हैं, बट अगर हम किसी बड़े एरिया को शो कर रहे हैं जैसे कि कॉन्टिनेंट और कंट्री के बारे में मैंने बताया था, तो उसके लिए अल्टीमेटली हम लोग क्या करते हैं, स्मॉल स्केल का यूज़ करते हैं। Large scale maps gives us information more than small scale map. Small scale map से ज़्यादा लार्ज स्केल मैप्स हमें क्या देते हैं, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देते हैं। अब हम डायरेक्शन की बात करेंगे। Most map contain an arrow mark with the letter N at the upper right hand corner, and this arrow shows the north direction. It is called north line. Then In the in the below हमारे uh, पास साउथ में एस होता है जिसको हम एस कहते हैं। When you know the north you can find out other directions. For example east, west and south, there are major directions, north, south, east and west. They are called cardinal points. चारों डायरेक्शन जो होते हैं उनको कार्डिनल पॉइंट कहा जाता है। अल्टीमेटली अगर आपको एक भी डायरेक्शन के बारे में पता चल गया तो आप सारी डायरेक्शंस के बारे में पता कर लेंगे। Other four intermediate intermediate directions are north east, south east, north west, south west. We can locate any place more accurately with the help of these intermediate intermediate direction. और हम इन डायरेक्शंस की मदद से क्या कर सकते हैं, जो अर्थ है उसमें हम लोकेशंस को क्या कर सकते हैं, अच्छे से लोकेट कर सकते हैं। We can find out direction of a place with the help of compass. और कंपास की मदद से भी हम जो डायरेक्शन होता है उसको पता कर सकते थे। और पहले के टाइम में लोग इसी तरह यूज़ करते थे, जैसे सन जहाँ से राइज होता था, सन हमेशा, सूरज हमेशा पूरब से निकलता था, that means east से सन राइज होता था और वेस्ट में जाता था, तो उसी के बेसिस पे लोग पहले के ज़माने में जो डायरेक्शन है उसको पता किया करते थे। We can find out the direction of a place with the help of compass. It is an instrument used to find the main direction. और ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम मेन डायरेक्शन या फिर हम जिसको कह लें दिशा के बारे में पता करते हैं। Its magnetic needle always point towards north and south direction. और उसकी जो मैग्नेटिक निडल होती है वो नॉर्थ या साउथ डायरेक्शन की तरफ हमेशा पॉइंट करती है। सिंबल की बात करेंगे जो कि थर्ड इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है मैप का। It is not possible to draw a map with the actual shape and size of different features such as building, road, bridges, tree lines, railway lines and wells, so that, uh, so they are shown by the certain letters, shades, colors, pictures and lines. These symbols give a lot of information in a limited space. अब हम लोग सिम्बॉल्स की बात करते हैं। सिम्बॉल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। Ultimately with the use of these symbols map can be draw easily and are simple to read. Maps की मदद से हमें क्या होता, सिम्बॉल्स की मदद से हमें क्या होता है, हम लोग ईजिली किसी चीज़ को अच्छे से समझ पाते हैं और ईजिली हम लोग पिक कर पाते हैं। With the use of these symbols map can be drawn easily and are simple to read even if you don't know the language of an area and therefore can not ask to someone for the direction. अगर हमें किसी लैंग्वेज के बारे में नहीं पता और अगर हमारे पास Maps हैं और I mean हमारे पास सिम्बॉल्स हैं तो सिम्बॉल्स के बेसिस पे भी हम समझ सकते हैं। जैसे अगर हम किसी ऐसी कंट्री में जाएँ जहाँ की लैंग्वेज हमें नहीं पता हो तो हम अल्टीमेटली क्या करते हैं, सिम्बल्स का यूज़ करके भी हम लोग बहुत सारी चीज़ें समझ लिया करते हैं। You can collect information from maps with the help of these symbols. आप सिम्बल्स की uh, मदद से uh, इन बहुत सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लेते हैं। Maps has a universal language. Maps की यूनिवर्सल लैंग्वेज होती है that can be understood by all और जो कि सभी समझ सकते हैं। There is an there is an international agreement regarding the use of these symbols. और इन सिम्बल्स के यूज़ के लिए इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं जो कि वर्ल्ड वाइड सेम चलते हैं।
These are called conventional symbols. और इनको क्या कहा जाता है? कॉन्वेंशनल सिंबल कहा जाता है इनको, क्योंकि इनका इंटरनेशनली एग्रीमेंट्स हुए हैं कि जो वर्ल्ड की डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ हैं, जो जो भी uh, उसकी मेंबर हैं, उन्होंने सभी ने एग्री किया है कि हम लोग यही सेम सिंबल्स यूज़ करेंगे सभी देशों में। Various colours are use for this purposes. अलग अलग कलर्स इस पर्पज़ के लिए यूज़ होते हैं। For example generally blue is use for showing water bodies, जबकि जो ब्लू होता है वाटर बॉडीज़ को शो करने के लिए होता है, एंड ब्राउन फॉर माउंटेन्स, और माउंटेन के लिए brown, yellow for the plateaus, plateaus के लिए येलो, और ग्रीन फॉर द प्लेन्स, और प्लेन्स के लिए ग्रीन का ग्रीन यूज़ होता है। जैसे कि आपको ये सिंबल्स दिख रहे हैं, रेलवे स्टेशन का है, बस स्टॉप का है, अलग अलग आपको पेट्रोल पंप का है, पोस्ट ऑफिस का है, ये डिफरेंट डिफरेंट सिंबल्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। तो आई होप आपको ये chapter map that what we call मानचित्र इन हिंदी अच्छे से समझ में आ गया होगा कि मैप कितने टाइप के होते हैं और मैप्स के क्या क्या कंपोनेंट होते हैं, डायरेक्शन, डिस्टेंस और इसके साथ में सिंबल्स, ये बहुत ही तीनों इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं मैप के। इसके बारे में आज हमने पढ़ा। आई होप आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you so much.